अध्याए एक कुरुचेत्र के युद्ध स्थल में सैन्यन रिक्षन धितराश ने कहा ए संजय धर्मभूमी कुरुचेत्र में युद्ध की इच्छा से इकत्र हुए मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया संजय ने कहा ए राजन पांडु पुत्रों द्वारा सेना की दियूरचना देखकर राजा दुर्योधन अपने गुरु के पास गया और उसने ये शब्द कहे ये आचारे पांडु पुत्रों की विशाल सेना को देखें यिसे आपके बुद्धिमान शिश्य दुरुपत के पुत्र ने इतने कौशल से व्यवस्थित किया है इस पेना में भीम तथा अरजुन के समान युद्ध करने वाले अनेक वीर धन उधर हैं यथा महारती युद्धान विराठ तथा दुपत्ध इनके साथ ही धृष्ट खेतु शेकितान काशिराज पुरुजित कुंती भोज तथा शैप्ध जैसे महान शक्तिशाली पराक्रन युधामन्यु अत्यंत शक्तिशाली उत्त मौजा सुभद्रा का पुत्र सता द्रौपदी के पुत्र ये सभी महारती हैं किन्तु हे ब्रामन शुरेश्ट आपकी सूचना के लिए मैं अपनी सेना के उन नायकों के विशे में बताना चाहूंगा जो मेरी सेना को स पता सोमदत का पुत्र भुरिश्रवा आदी हैं यो युद्ध में सदैव विजई रहे हैं ऐसे अनेक वीर भी हैं जो मेरे लिए अपना जीवन त्या करने के लिए उद्ध हैं वे विविद्ध प्रकार के हत्यारों से सुसच्जित हैं और युद्ध विद्या में निपु अतेई सहन्यविव में अपने अपने मौचों पर खड़े रहकर आप सभी भीष्व पितामय को पूरी-पूरी सहयता दें तब कुरुवंश के वयोगत परंप्रतापी एवं व्रत्र पितामय ने सिंग गर्जन किसी भनी करने वाले अपने शंक को कुछ स्वर में बजाया जिससे दुर्योधन को हर्श हुआ सत्पश्चात शंक नगाडे बिगुल तुरही सता सिंग सहसा एक साथ बजुठे वह समवेश्वरत चंत कुला हलकून था दूसरी योड़ से शुयत खोनों द्वारा खींचे जाने वाले विशाल दर्थ परातीन कृष्ण सता अर्जु पॉंडर नामक भैंकर शंक बजाया ए राजन कुंति पुत्र राजा युधिष्ट्र ने अपना अनंत विजय नामक शंक बजाया तथा नकुल और सहदेव ने सुखोष एवं मनी पुषपक शंक बजाया महां धनुर्जर काशी राज, परम योध्धा शिखंडी, जृष्ट द्युम, विराग, हजे सात्यकी, रुपद, रौपदी के पुत्र तथा सुबत्रा के महां बाहु पुत्र आदी सबों ने अपने अपने शंक बजाया तिन विभिने शंकों की धनी कोला हल्पून बन जो आकाश तथा प्रत्वी को शब्दाय मान करती हुई, पुत्राष्ट के पुत्रों से रुदय को विदीर्न करने लगी। उस समय हनुमान से अंकित द्वजा लगे रत पर आतीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुष उठा कर तीर चलाने के लिए उद्दित पुत्राष्ट के पुत्रों को विव में खड़ा देव कर अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन करें। अर्जुन ने कहा। पुत्र राष्ट के दुर्भुत्री पुत्र दुर्योधन को प्रसंद करने की इच्छा से लड़ने के लिए आए हुए है। संजय ने कहा। हे भरतवशी अर्जुन द्वारा इस प्रकार संबोधित किये जाने पर भगवान कृष्ण ने दोनों दलों के बीच में उस उत्तम रत को लाकर खड़ा कर दिया। भीश, द्रोन तथा विश्व भर के अन्यत समस्त राजाओं के सामने भगवान ने कहा कि यह पार्ट यहां पर एकत्र सारे कुरुओं को देखो। अर्जुन ने वहां पर दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्य में अपने चाचाताऊओं, पितामःओं, गुरुओं, मामाओं, भाईओं, पुत्रों, पौत्रों, मित्रों, ससुरों और शुबचिंतकों को भी देखा। जब कुंति पुत्र अर्जुन ने मित्रों तता संबंधियों की इन विभिन शेडियों को देखा, तो वह करुणा से अभी भूत हो गया और इस प्रकार बोला। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, इस प्रकार युद्ध की छारखने वाले अपने मित्रों तता संबंधियों को अपने समक्ष उपस्त तेक कर, मेरे शरीर के अंद काप रहे हैं, और मेरा मुख सूखा जा रहा है, मेरा सारा शरीर काप रहा है, मेरे रोंगते खड़े हो रह है, और मेरी तवचा जल रही है, मैं यहां भार दिखड़ा रहने में असमर्थ हूं, मैं अपने को भूल रहा हूं, और मेरा सिर चक्रा रहा है, एक कृष्ण, मुझे तो केवल अमंगल के कारण दिख रहे हैं, एक कृष्ण, इस युद्ध में अपने ही स्वजनों का बद करने से, ना तो मुझे कोई अच्छाई दिखती है, और ना मैं उससे किसी प्रकार की विजय, राज्य या सुख की इच्छा रखता हूं, ए गोविन, हमें राज्य, सुख, अथ्वा इस जीवन से क्या लाब, क्योंकि जिन सारे लोगों के लिए हम उन्हें चाहते हैं, वे तसा अन्य सारे संबंधी, अपना अपना धन एवं प्रान देने के लिए तत्पर हैं, और मेरे समक्ष खड़े हैं, तो फिर मैं इन सब को क्यो मारना चाहूंगा, भले ही वे मुझे क्यों ना मार डालें, ए जीवों के पालक, मैं इन सबों से लड़ने को तैयार नहीं, भल ज़ी हम ऐसे आतताईयों का वद करते हैं, तो हम पर पाप चड़ेगा, अतय ये उचित नहीं होगा, कि हम धित्राष्ट के पुत्रों सथा उनके मित्रों का वद करें, ए लक्ष्मी पति कृष्ण, इससे हमें क्या लाब होगा, और अपने ही कुटंबियों को मार कर, हम किस प्रकार सुखी हो सकते हैं, ए जनार्दन, यद्यपी लोग से अभिभूत चित्वाले ये लोग, अपने परिवार को मारने, या अपने मित्रों से द्रो करने में कोई दोश नहीं देखते, किन्तु हम लोग, जो परिवार के विनश्ट करने में अपरात देख सकते हैं, ऐस पाप कर्मों में क्यों प्रवरत्त हो? कुल के नाश होने पर सनातन कुल परंपरा नश्ट हो जाती है। और इस तरहly शेष कुल भी अधर्म में प्रवरत्त हो जाता है। हे खृष्ण जब कुल में अधर्म प्रमुख हो जाता है तो कुल की इस्तियां दूशित हो जाती हैं और इस सित्व के पतन से हे व्रिष्णी वंशी अवांचित संताने उत्पन होती है। जो लोग कुल परंपरा को विनश्ट करते हैं और इस तरह अवांचित संतानों को जन्म देते हैं उनके दुश कर्मों से समस्त प्रकार की सामुदाइक योजनाएं सथा परिवारिक कल्यानकारे विनश्ट हो जाते हैं। ये प्रजापालक प्रिश्ट मैंने गुरू परंपरा से सुना हैं कि जो लोग कुल धर्म का विनाश्ट करते हैं वे सदैव नरक में वात करते हैं। कितने आश्टर की बात है कि हम सब जगन्य पाप कर्म करने के लिए उद्दित हो रहे हैं। राज्य सुख भोगने की इच्छा से प्रित होकर हम अपने ही संबंधियों को मारने पर तुले हैं। यदि शस्त धारी दृत राश्टर के पुत्र मुझ निहत्ते ततारण भूमी में प्रतिरोध न करने वाले को मारें तो यह मेरे लिए श्रयस्तर होगा। संजय ने कहा युद्ध भूमी में इस प्रकार कहकर अरजुन ने अपना धनुष्त था बान एक और रख दिया और शोक संतप्त चित्त से रत के आसन पर बैठ गया।